नमस्कार आप देख रहे हैं जंदा की अवाज और मैं हूँ आपके साज आया परवीन आम तोर पर शादियों में आलिशान गाड़ी या फिर पारंपरिक वहनों पर बरात निकलती है अगर आज हम आपको एक अनोखी शादी के बारे में बताने जा रहे हैं जिसमें दूलहा दुलहन के घर कार या घोरी से नहीं पहुचा जी हां दरसल दूलहे ने दूलहन के घर पहुचने के लिए JCB को चुना हाला कि JCB को चुनना दूलह की मजबूरी भी थी क्योंकि इस इलाके में तीन से चार फिट बर्फ गिरी रुई थी और JCB है तब जाके रोड कर रहे हैं क्लियर अजया जाओ मैं जब गिर अंगी ठाले के यह बढी गिरे शादी आपर सिर्ची में तुम वारावी जये हुट और से लाट अवारा फोजाए यहां संगहार के साथ लगते जावगा के सोपर गाउं में बराग जेसीबी पर निकली बता दे की संगहार से करीब आज किलोमीटर दूर पहले जेसीबी से बर्फ हटाने का प्रयास किया लेकिन जब बात नहीं बनी तो दुलाद जेसीबी में ही बराग जेसीबी के साथ जुलहन को लेने पहुँच गया बराद ने आगे का करीब 30 किलो मीटर लंबा रास्ता JCB से ही तैक किया इस दोरान बिदाई के बाद बराद को वापस लोटते वक्त एक अन्य JCB की मदद लेनी पड़ी बता दे कि इस दोरान कई जगाओं पर 2-4 फुट तक बर्फ गिरी हुई थी शोशल मीडिया पर इस शादी का वीडियो खूब वारल हो रहा है एक खबर शोशल मीडिया पर जैसे ही पहुँची उस पर लोगों ने अपनी प्रतिकिर्या देनी शुरू कर दी कुछ यूजर्स ने कहा कि सही है दूला JCB से दूलहन के घर पहुँच गया वरना शादी की सारी तयारियों पर पानी फिर जाता दोस्तो ठंड बले ही पहाड़ी इलाकों की खुपसूर्ती में चार चान लगा देती हो लेकिन इस मौसम में होने वाली बर्पवारी के वज़र से लोगों को कई दिक्कतों से जूजना पड़ता है कई इलाकों में तो इतनी बर्पवारी होती है कि उनका संपर्क देश के बाकी हिस्सों से कट जाता है पारल हुई इस वीडियो पर आप का कहना है कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें और बाकी खबरों के लिए देखते रहे हैं जुनता की अवाज नमस्कार